नमस्कार आज के एक्स्टर दो सेशन में आपका स्वागत है और आज का पहला अपडेट किसान क्रेडिट कार्ड योजना से जुड़ा है केंदर सरकार ने किसानों को राहत देने के लिए एक बड़ा फैसला लिया है खेटी और किसानों के लिए सिरफ 4% इंटरस रेट पर पैसा लेने के लिए जो किसान क्रेडिट कार्ड बनता है उसे बनवाने के लिए लगने वाली सारी प्रोसेसिंग फीज, इंस्पेक्शन फी और लेजर फोलियो चार्ज को अब खटम कर दिया गया है अगर कोई बैंक अब भी किसी किसान से ये चार्जिस लेता है तो उस पर कारवाई होगी इस योजना के तहट 3,00,000 रुपे तक का लोन मिलता है पहले बिना गैरेंटी के 1,00,000 का लोन मिलता था जिसे बढ़हा कर अब 1,60,000 रुपे कर दिया गया है आईए किसान क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में विस्तार से जानते हैं भारत सरकार ने ऑगस्ट 1998 में किसान क्रेडिट कार्ड योजना लॉंच की जिसके जिम्मेदारी RBI और नाबार को सौपी गई किसान क्रेडिट कार्ड योजना का उदेश्य बैंकों से किसानों को असान तरीके से आर्थिक सहायता दिलाना है ताकि खेती और जरूरी उपकरणों को खरीदने के लिए उनको पैसे से संबंदित कोई परिशानी ना हो अब जानते हैं किसान क्रेडिट कार्ड योजना में मोधी सरकार ने क्या बतलाग किये हैं किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहट अगर आपके पास खेती करने के लिए जमीन है तो अपनी जमीन को बिना गिर्वी रखे बिना भी आप लोन ले सकते हैं बिना गारेंटी की इस लोन की लिमिट पहले एक लाख रुपे थी जिसे अब बढ़ाकर एक लाख साथ हजार रुपे कर दिया गया है। दूसरा परशुपालन और मचली पादन वाले किसानों को भी अब किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहट दो लाख रुपे प्रति किसान की लिमिट से 4% के इंट्रस टेट पर लोन मिलेगा ताकि किसानों को सहुकारों से मुक्ति बिल सके। तीसरा बतलाव इस समय देश में 7 करोड से ज्यादा किसानों के पास किसान क्रेडिट कार्ड हैं। इस योजना के तहट ज्यादा से ज्यादा संख्या में किसानों को लाव पहुचाने के लिए सरकारी बैंकों के सहयोग से किसानों को ये क्रेडिट कार्ड बनवाने में मद अब इसके आवेदन को भी सरल किया गया है और अब बैंकों को फॉर्म प्राप्थ होने की डेट से 14 दिनों के अंदर किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने का आदेश दिया गया है किसान credit card योजना के तहद अलग-अलग बैंकों द्वारह अलग-अलग नाम से credit card दिये जाते हैं जैसे इलहाभाद बैंक त्वारह किसान credit card, बैंक ओफ बड़ोदा द्वारह बीक किसान क्रेडिट काड़, पंजाब नाशनल बैंक द्वारा, PNB कृषिक काड़, स्टेट बैंक आफ इंडिया द्वारा, किसान क्रेडिट काड़. आपको बता दें कि खेटी और किसानी की लोन पर इंटरस्टेट वैसे तो 9% है, लेकिन सरकार इसमें 2% की सबसीडी देती है, इस तरह ये 7% हो जाता है, लेकिन समय पर लोन को लौटा देने वाले किसानों को 3% की छूट और मिल जाती है, इस तरह इसकी दर इमानदर किसानों के लिए सिरफ 4% रह जाती है कोई भी साहुकार इतनी सस्तिदर पर किसी किसान को कर्ज नहीं दे रहा है इसलिए अगर आपको खेती संबंधी खर्चों के लिए लोन चाहिए तो बैंक जाएए और किसान क्रेडिट कार्ड ज़रूर बनवाईए और इसके तहट आपको 3 लाग रुपे तक का लोन मिल जाएगा ऐसी बहुत कम ही कंपनीज होंगी जहां का स्टाफ अपने काम और मैनेजमेंट से खुश हो लेकिन कुछ कंपनिया ऐसी हैं उनमें से एक है देश की नमबर वन आईटी कंपनी Tata Consultancy Services यानी TCS Tata Consultancy Services को Fortune Best Big Companies to Work 2020 के लिस्ट में काम करने के लिहाज से बहतर कंपनियों में शुमार किया गया है सर्वे के हिसाब से कंपनी के 80% लोगों ने वर्क और लाइफ में बैलन्स की बात कही है इसके अलावा 72% लोगों ने कंपनी को काम के लिए बहतर जगहा करार दिया है आईए जानते हैं कैसे हुई Tata Consultancy Services की शुरुआत और कैसा रहा अब तक का सफर TCS की नीव 1968 में पड़ी थी Tata Group ने एक स्टार्ट अप के तौर पर इसके शुरुआत की और शान्दार तक्नीकी विशेश अग्या फकीर चन्द कोहली को जनरल मैनेजर के तौर पर जिम्यदारी दी गई जो इससे पहले Tata Electric Company में जनरल मैनेजर के तौर पर काम कर रहे थे इसके बार 1970 का दौर आया और कंपनी को सरकार की ओर से Software Design के काम मिलने लगे इसमें TCS को Shares, Registry Work, Provident Fund Accounting जैसे काम करने थे 1971 में पहली बार कंपनी को देश से बाहर कोई काम मिला Middle Eastern Power Generation and Distribution Company ने TCS को अपने Store और Computerized Eventory Control System को संभालने की जिम्मेदारी दी इसके बार TCS को लगातार Growth मिलने लगी 1976 कंपनी के लिए बहुत खास साल साबित हुआ जब उसने 1 मिलियन डॉलर का Revenue Export की जरिये हासिल किया फिर 1979 में कंपनी ने देश के बाहर New York में अपना पहला Office खोला भारत में भी TCS ने Technological Revolution को आगे बढ़ाया उधारन के लिए 1992 में जब National Stock Exchange की शुरुआत हुई तो उसके ट्रेडिंग प्लाटफॉर्म को तयार करने का काम TCS ने ही किया 2001 में TCS को State Bank of India की 13,000 ब्रांचिस और साथ अन्य सहोगी बैंकों के Core Banking Solutions का काम मिला ये भारत का सबसे बड़ा Banking Software Project था इसके बाद कंपनी ने 2002 में चाइना में अपने काम को बढ़ाना शुरू किया 2004 में TCS ने जब BSE और NSE में अपना IPO लाँच किया तो उसने शेर बाजार में धूम मचा दी 850 रुपे के साथ उस दौर में TCS का शेर सबसे उंचा था 2012 में कंपनी ने 10 अरब डॉलर के रेविन्यो को पार कर लिया 2018 में कंपनी ने अपने 50 एयर्स पूरे कर लिये फिलहाल कंपनी 46 कंट्रीज की 149 लोकेशन पर काम कर रही है एक भारतिय कंपनी को इतने बड़े लेवल पर देखकर बहुत गर्व महसूस होता है आपको TCS का ये सफर कैसा लगा हमें कॉमेंट्स करके जरूर बताएं यहाँ पर हमारा फेन पॉइंट एक्स्टर दोस समाप्त होता है आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए वीडियो को देखने और हमसे लगा तार जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद